हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सीडीपी यानी बाल विकास के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसको CCE यानी Continuous and Comprehensive Assessment या फिर सतत एवं व्यापक आकलन कहते हैं। क्या कहते हैं? सतत एवं व्यापक आकलन जिसको कहते हैं, जहाँ से आप लोगों को आठ से दस नंबर मिलना लगभग तय होता है। यहाँ से आठ आठ से दस नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आपको पेपर में देखने को मिलता ही मिलता है हमेशा। तो ध्यान रखिएगा, आप लोग उसको नोट करते चलिएगा। तो नोटबुक और पेन उठा लीजिएगा और डाल लीजिएगा सी डी पी सी सी ई का चैप्टर वन। ठीक है, पिछले वीडियो में हम लोगों ने when when Hiller की थ्योरी के बारे में बात की थी, जो कि आपके मैथ क्लास से रिलेटेड था। आज हम बात करेंगे सी डी पी क्लास से रिलेटेड CCE टॉपिक के बारे में। तो आप लोग पेन और नोटबुक उठा लीजिएगा और लिख लीजिए सतत एवं व्यापक आकलन यानी Continuous and Comprehensive Assessment. चलिए देखते हैं कि ये क्या होता है और इसे कैसे समझ सकते हैं। ये आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग इसको बिल्कुल मत छोड़िएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो CCE को समझने से पहले हमें आकलन या मूल्यांकन क्या होता है इसके बारे में नॉलेज होना ज़रूरी है कि आकलन और मूल्यांकन आखिर होता क्या है, इसे आकलन और मूल्यांकन किसे कहते हैं। तो चलिए देखते हैं आकलन और मूल्यांकन क्या होता है। लिखा हुआ है, मूल्यांकन या आकलन शिक्षण का एक अभिन्न अंग है, यानी मूल्यांकन और आकलन जो होता है वो शिक्षण विधि का एक अभिन्न या एक महत्वपूर्ण अंग होता है। लिखा हुआ है, अर्थात अधिगम तभी संभव है जब आकलन होता रहे, यानी अधिगम तभी सुगम और अच्छा होता है जब क्लासरूम में आकलन होता रहता है। आकलन का मतलब एक टीचर क्लास में पढ़ाती है और बच्चों से पूछती है कि बच्चा इसमें ये क्या होगा, तो बच्चे हाथ उठा के बोलते हैं कि मैम इसमें ये होगा, इसमें ये होगा। बच्चे गलत बोलते हैं तो मैम उसको सही बताती हैं, अगर बच्चा सही बोलता है तो मैम उसके आगे का उसके टॉपिक कराती हैं, जिससे मैम को भी पता चलता है कि बच्चे को क्या आ रहा है और कितना आ रहा है, और बच्चे लोगों को भी पढ़ने में इंटरेस्ट बढ़ता है, बच्चे इससे सक्रिय रहते हैं। तो एक क्लास में या एक शिक्षक के लिए आकलन और मूल्यांकन बहुत ज़रूरी होता है, जिससे बच्चों का स्तर पता चलता है कि बच्चे को कितना आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। तो चलिए अब इनके लाभ के बारे में बात करते हैं कि आकलन या मूल्यांकन के कौन-कौन से लाभ हो सकते हैं। चलिए देखते हैं। लिखा हुआ है, इससे बच्चे का अधिगम स्तर बढ़ता है। जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि आकलन करते वक्त जब टीचर क्लास में पढ़ाती है तो बच्चों से पूछती है कि ये एक एप्पल है, क्या आप लोगों ने इसको कहीं पे देखा है? तो कोई बच्चा बोलता है कि हाँ मेरे घर में ये आता है। ये फिर ऐसे कई सारे टॉपिक हो सकते हैं कि एक बॉल है, बॉल किस किस ने देखी है, तो कई सारे बच्चे हाथ उठाएंगे कि हाँ मैडम मैंने देखी है, जिसे जिससे बच्चों का आकलन होता रहता है, जिससे बच्चों का स्तर आगे बढ़ता रहता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। हम लोग बात कर रहे हैं आकलन या मूल्यांकन के बारे में, उसी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स यहाँ पे और दिए हुए हैं, चलिए इनको भी देख लेते हैं। लिखा हुआ है, इसके आधार पर छात्रों को अध्यापक उपचारात्मक शिक्षण देता है। यानी मूल्यांकन या आकलन जो होता है उसके आधार पर अध्यापक जो होता है वो छात्रों को उपचारात्मक शिक्षण देता है। यानी बच्चा जहाँ पे गलती करता है या फिर जहाँ से पे बच्चे को कुछ नहीं पता होता या फिर बच्चा जहाँ पे कुछ भूल जाता है, टीचर वहाँ पे बच्चे को बताता है कि इसको ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, या फिर उसको वहाँ पे हेल्प करता है टीचर। टीचर बच्चे को वहाँ पे हेल्प करता है कि आपको ऐसे नहीं ऐसे करना है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको उपचारात्मक शिक्षण बोलते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जहाँ पे बच्चा खुद से ना कर सके, बच्चे टीचर को उसकी हेल्प करनी पड़े, उसको बोलते हैं उपचारात्मक शिक्षण। या फिर बच्चा जहाँ पे कोई किसी भी चीज़ में फंस जाता है और टीचर उसमें उसकी हेल्प करता है तो उसे उपचारात्मक शिक्षण बोलते हैं। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, इससे पता लगता है कि छात्र ने शिक्षक के उद्देश्य किस सीमा तक प्राप्त किए। आकलन और मूल्यांकन जो आपका है उससे यह पता चलता है कि जो टीचर पढ़ा रही है या फिर जो टीचर पढ़ा रहा है, जो छात्र हैं उसे कितना ग्रहण कर पा रहे हैं, कितना उसे समझ पा रहे हैं। इसका ये एक लाभ और हो गया। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, इससे बच्चों के पूरे वर्ष भर की उपलब्धि का पता लगता है। यानी जो आकलन या मूल्यांकन होता है उससे वर्ष भर जो बच्चे पढ़ता है उससे उनकी वर्ष भर की जो उपलब्धि होती है उसका पता चलता है कि बच्चे ने वर्ष भर में क्या सीखा है और बच्चे को कितना आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, बच्चे का अभी क्या स्तर है, क्या बच्चा कक्षा एक में जाने लायक है या फिर नहीं। हालांकि NCF के अनुसार बच्चे को किसी भी क्लास में फेल नहीं किया जाता है, फिर भी यहाँ पे बच्चे की जांच तो की ही जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इससे अध्यापक को भी अपनी कमियों का पता लगता है। किससे? मूल्यांकन या आकलन से। और लिखा हुआ है, और वह कमियों को दूर कर पाता है। कैसे? जब बच्चा जब टीचर बच्चों से कुछ चीज़ें पूछता है और बच्चा वहाँ पे वो चीज़ें नहीं बता पाता है या फिर उसका आंसर नहीं दे पाता है, तो टीचर को पता चलता है कि मैंने ये तो चीज़ें बच्चे को पढ़ाई ही नहीं है या तो मैंने ये चीज़ें बच्चे को समझाई ही नहीं है, जिससे टीचर को पता चलता है कि मैंने यहाँ पे क्या कमी कर दी है, मुझे यहाँ पे क्या करना चाहिए जिससे बच्चे को और इससे अच्छा बेहतर समझ में आए। तो ध्यान दीजिएगा कि मूल्यांकन जो होता है, मूल्यांकन और आकलन होता है वो टीचरों के लिए भी होता है। जितना बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट होता है उतना टीचर के लिए भी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि इससे टीचर का भी आकलन होता रहता है साथ ही साथ में। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है बालक अभिप्रेरित होते हैं, यानी बालक जो होते हैं वो इससे मोटिवेट होते हैं। आगे देखते हैं। अब आकलन के कुछ प्रकार हैं वो भी देख लेते हैं। तो मुख्यतः आकलन के मुख्य प्रकार जो हैं वो चार प्रकार के होता है। आकलन चार प्रकार का होता है। ध्यान रखिएगा कि आकलन जो होता है वो फोर टाइप्स का होता है। टाइप्स ऑफ असेसमेंट जो होता है वो फोर टाइप का होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि आकलन के कितने प्रकार होते हैं तो आप लोग वहाँ पे चार प्रकार बता सकते हैं। इसका आंसर चार बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से आकलन होते हैं। तो पहला है स्व आकलन, यानी स्वयं का आकलन। इसमें बच्चा क्या करता है, अपने आप को किसी शीशे के सामने या फिर किसी अकेली जगह पे बैठ के आपस में ही बात करता है कि मैं ऐसा नहीं ऐसा करूँगा तो अच्छा होगा, ऐसा नहीं ऐसा होगा तो अच्छा होगा, या फिर शीशे के सामने खड़े होके अपने आप से खुद से बातें करता है। उसे क्या बोलते हैं, उसे स्वयं का आकलन बोलते हैं, सेल्फ असेसमेंट बोलते हैं। दूसरा है आपका सहपाठी आकलन। ध्यान दीजिएगा, इसमें दो छात्र आपस में मिलकर बैठते हैं और आपस में ही क्वेश्चन आंसर करते हैं कि आप ये बताइए कि इसको क्या बोले बोलते बोलेंगे, दूसरा पूछेगा इसको ये बोलते हैं, फिर दूसरा से पूछेगा कि ये क्या होता है चलिए बताइए, तो दूसरा पहले वाला दूसरे वाले को उसका आंसर देता है। तो उसको बोलते हैं सहपाठी आकलन, जो दो लोगों के साथ में मिलकर किया जाता है। और तीसरा आपका हो जाता है व्यक्तिगत आकलन। व्यक्तिगत आकलन का मतलब होता है इंडिविजुअल असेसमेंट, यानी पर्सन टू पर्सन जाकर किसी व्यक्ति का आकलन करना। यानी एक टीचर है वो किसी एक बच्चे के पास जाकर उससे कुछ चीज़ें पूछता है या फिर कुछ चीज़ें उसको बताता है कि आपको ऐसे नहीं ऐसे करना है, उसे बोलते हैं इंडिविजुअल असेसमेंट, यानी व्यक्तिगत आकलन। चौथा है आपका समूह आकलन। ध्यान दीजिएगा, चौथा है आपका क्या, समूह आकलन, यानी ग्रुप असेसमेंट। जहाँ पे दो से अधिक बच्चों को एक साथ में बैठाकर आकलन किया जाता है वहाँ पे समूह आकलन हो जाता है। जहाँ पे दो बच्चे होंगे वहाँ पे क्या हो जाएगा, सहपाठी आकलन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग ये बात ध्यान रखिएगा कि जहाँ पे दो बच्चे आपस में पढ़ रहे होंगे उसे सहपाठी आकलन बोलते हैं। लेकिन जहाँ पे दो बच्चों से ज़्यादा यानी तीन, चार, पाँच यानी कोई भी संख्या हो सकती है, उतने बच्चे अगर पढ़ रहे हैं आपस में उसे ग्रुप Assessment यानी समूह आकलन कहते हैं। तो आपके चार आकलन हो गए, कौन-कौन से? स्वयं आकलन, सहपाठी आकलन, व्यक्तिगत आकलन और समूह आकलन। इनके अलावा कोई भी आकलन नहीं होता है, कोई भी मूल्यांकन नहीं होता है। चार अगर आपसे पूछा जाए कि आकलन के कितने प्रकार होते हैं तो आप बता सकते हो कि आकलन चार तरीके का होता है। कौन-कौन से? स्वयं आकलन, सहपाठी आकलन, व्यक्तिगत आकलन और समूह आकलन। चलिए आगे बढ़ते हैं। I hope आप लोगों को ये पॉइंट्स समझ में आ गए होंगे। अब हम पढ़ेंगे आकलन के प्रमुख प्रतिमान, यानी आकलन कितने प्रकार का होता है। जैसे आप लोगों को, आप लोगों ने कई क्वेश्चन देखे होंगे कि अधिगम के लिए आकलन, कि अधिगम का आकलन या अधिगम में आकलन, ऐसे क्वेश्चन आपके CTET में बनते ही बनते हैं। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन हमेशा CTET में बना है, तो अभी भी इसके चांसेस हैं इसके क्वेश्चन बनने के। इसको ध्यान से पढ़िएगा, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन बना है। तो चलिए देखते हैं। पहला है आपका असेसमेंट फॉर लर्निंग, यानी अधिगम के लिए या अधिगम हेतु आकलन। अधिगम के लिए या फिर अधिगम हेतु आकलन। चलिए देखते हैं इसमें क्या होता है। लिखा हुआ है, इस प्रारूप में अध्यापक स्वयं बालकों की समस्याओं का निदान करता है, अर्थात स्वयं ही प्रश्नों, स्वयं ही प्रश्न करता है और स्वयं ही निदान, निदान के बाद उपचारात्मक शिक्षण भी देता है। ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका अधिगम के लिए यानी अधिगम हेतु आकलन होता है, इसमें अध्यापक जो होता है बच्चों से पहले खुद ही क्वेश्चन पूछता है, उसके बाद में बच्चों को उसके आंसर भी बताता है और उसका उपचार भी देता है। जैसे मान लीजिए कि टीचर ने बच्चों से कोई क्वेश्चन पूछा, बच्चे उसको बता पाए तो ठीक है, अगर नहीं बता पाए तो उसमें टीचर उसको बताता है कि ये ऐसा होगा और उसका आंसर ऐसे ऐसे करके ऐसा आएगा। अगर बच्चा उसको बता देता है तब भी उसको टीचर एक बार उसको रिवाइज करवाता है कि हाँ यहाँ पे ऐसा नहीं ऐसा होगा और अगर आप ऐसा करोगे तो इससे अच्छा कर पाओगे। इसको बोलते हैं अधिगम के लिए आकलन, जहाँ पर टीचर खुद से सवाल पूछेगा, खुद से उसको हल करेगा, उसको बोलते हैं अधिगम के लिए आकलन। आप इसे एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा, जो यहाँ पे लाइन लिखी हुई है, आप लोगों को I hope अच्छा समझ में आएगा। तो क्या होता है इसमें, इस प्रारूप में अध्यापक स्वयं बालकों की समस्याओं का निदान करता है, यानी बालकों की समस्याओं को हल करता है, अर्थात स्वयं ही प्रश्न करता है, यानी खुद ही प्रश्न करता है और स्वयं निदान के उपचार, उपचारात्मक शिक्षण देता है। खुद ही प्रश्न करेगा और खुद ही उसका आंसर बताएगा, खुद ही उसको हल करेगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है आपका असेसमेंट एज लर्निंग, यानी अधिगम के रूप में आकलन। चलिए देखते हैं इसमें क्या होता है। लिखा हुआ है, इस आकलन में अध्यापक बच्चों के छोटे-छोटे समूह बना देता है और उन्हें पहले से सिखाए हुए टॉपिक दे देता है। यानी यहाँ पे क्या होता है, जो टीचर होता है वो बच्चों के छोटे-छोटे समूह में टुकड़ियाँ बनाता है कि तीन बच्चे अलग बैठ जाओ, तीन बच्चे अलग बैठ जाओ और तीन बच्चे अलग बैठ जाओ, या फिर चार-चार बच्चों की समूह बना देता है और उन्हें जो पहले से टिक सिखाया हुआ टॉपिक रहता है उन्हें दे देता है कि आप लोगों को इस टॉपिक पे बात करनी है या फिर इस इस टॉपिक पे चर्चा करनी है। फिर आगे क्या होता है और कहता है कि अपना अपना आकलन भी करो और दूसरे का भी, इसमें सुचारू रूप से अधिगम चलता रहता है। यानी जो बच्चा होता है वो आपस में बातें करते हैं और उसमें आपस में आकलन भी करते रहते हैं। यानी ये लड़की इसका आकलन करेगी, ये लड़का इस लड़की का आकलन करेगा, फिर ये लड़की इस लड़की का आकलन करेगी, ऐसे इसमें आकलन चलता रहता है। यानी इसमें समूह में आकलन होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अधिगम के रूप में आकलन किसे कहते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि इसमें जो होते हैं बच्चे को छोटे-छोटे समूह में बांट दिया जाता है, उसके बाद में बच्चे आपस में आकलन करते हैं, जिसे अधिगम के रूप में आकलन कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका असेसमेंट इन लर्निंग, यानी अधिगम में आकलन। अब अधिगम में आकलन क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। लिखा हुआ है इस आकलन में बालक अपना अधिगम खुद करता है, यानी ये जो अधिगम में आकलन है इसमें बच्चा अपना आकलन स्वयं करता है। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। और उसे जो न आए खड़ा होकर अध्यापक से उपचारात्मक अधिगम माँगता है। यानी इस स्टेज में बच्चा जो होता है वो पहले अपना आकलन स्वयं करता है, खुद ब खुद अपना अधिगम करता है। उसके बाद में जब उसको कुछ कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, वह टीचर से बोलता है कि मुझे यह समझ में नहीं आ रही है, मुझे इसको इसका आंसर बताइए कि ये कैसे कैसे होगा, इसका आंसर कैसे आएगा। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि अधिगम में आकलन किसे कहते हैं, तो आप लोगों को बताना है कि जहाँ पर बच्चा अपना अधिगम खुद करता है, स्वयं से करता है, और जहाँ पे उसको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आए वो टीचर से पूछे, उसको अधिगम में आकलन कहते हैं। यानी जब बच्चा खुद किसी चीज़ का आकलन करेगा, जब वहाँ पे किसी चीज़ किसी जगह पे वह फंस जाएगा, किसी जगह पे वो नहीं कर पाएगा, जब टीचर से पूछेगा तो उसे बोलेंगे अधिगम में आकलन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका असेसमेंट ऑफ लर्निंग, यानी अधिगम का आकलन। ध्यान रखिएगा इसके कई सारे और नाम हैं, जैसे कि उपलब्धि परीक्षण, जैसे क्या उपलब्धि परीक्षण या योगात्मक आकलन या फिर पेन पेंसिल परीक्षण। तो आप लोग इसके कई सारे नाम हैं, कई सारे नाम में इसको पूछा जा सकता है, जैसे अधिगम का आकलन या योगात्मक आकलन या उपलब्धि परीक्षण या पेन पेंसिल परीक्षण। इसके कई सारे नाम हैं। तो अगर आपसे इनमें से कोई भी नाम आता है तो आप समझ जाइएगा कि अधिगम का आकलन के बारे में बात हो रही है वहाँ पे। तो चलिए इसमें देखते हैं कि इसमें क्या होता है, इसके बारे में बात करते हैं। तो लिखा हुआ है, योगात्मक आकलन सक्रिय परीक्षा को अधिगम का आकलन कहते हैं। यानी सितंबर और मार्च के माह में जो बच्चों के एग्ज़ाम होते हैं, जो कक्षा कक्ष में नहीं बल्कि परीक्षा केंद्र पर होते हैं, उन्हें उन्हें क्या बोलते हैं, उन्हें अधिगम का आकलन बोलते हैं, जिसमें निदान या उपचारात्मक शिक्षण नहीं दिया जाता है। जिसमें क्या होता है, जिसमें निदानात्मक या उपचारात्मक शिक्षण नहीं दिया जाता है, इसे उपलब्धि परीक्षण भी कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए कि अधिगम का आकलन क्या होता है, तो आप लोग बोल सकते हो जो जो आपकी छमाही या वार्षिक परीक्षा होती है उसे अधिगम का आकलन बोलते हैं। कम शब्दों में आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि आपकी जो वार्षिक या छमाही परीक्षा होती है उसे अधिगम का आकलन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें कहीं पर भी बच्चे का निदान, निदानात्मक या उपचारात्मक शिक्षण नहीं किया जाता है। बच्चे को उसकी गलतियाँ नहीं बताई जाती हैं, बस बच्चे को पेपर और कॉपी दे दी जाती है जिस पे बच्चा क्वेश्चन को हल करता है। उसके बाद में कॉपियों को चेक करके उनका रिजल्ट बता दिया जाता है। तो इसमें आपके मेन मेन पॉइंट ये हो गए कि पहले तो उसके कई क्या क्या नाम हैं। इसका पहला नाम तो इसका होता है कि अधिगम का आकलन। इसका पहला नाम क्या है? असेसमेंट ऑफ लर्निंग। दूसरा नाम इसका है योगात्मक आकलन। तीसरा नाम इसका क्या है? उपलब्धि परीक्षण। और चौथा नाम इसका क्या है? पेन पेंसिल टेस्ट, यानी पेन पेंसिल जो होता है एग्जाम, वो इसका नाम। इतने इसके तो नाम हैं। दूसरी बात इसमें ये होती है कि जो इसमें सितंबर और मार्च माह में पेपर होते हैं उनके आधार पर इसका आकलन किया जाता है। तो इसमें ना तो निदानात्मक ना तो उपचारात्मक होता है। यह कैसा होता है? ना तो निदानात्मक ना तो उपचारात्मक होता है। इसे उपलब्धि परीक्षण भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, यह जो होता है यह सितंबर और माह मार्च में होता है। यह कक्षा कक्ष में नहीं होता है। कहाँ पे? यह कक्षा में नहीं होता है, जहाँ पे उनकी क्लास होती है वहाँ पे नहीं होता है। यह परीक्षा केंद्र में होता है। यह ना तो निदानात्मक होता है और ना ही उपचारात्मक होता है। इसे उपलब्धि परीक्षण भी कहते हैं। यानी सिंपल लैंग्वेज में आप इसे वार्षिक परीक्षा भी बोल सकते हो कि वार्षिक परीक्षा जो होती है उसे अधिगम का आकलन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हम बात करेंगे सतत एवं व्यापक आकलन के बारे में, जो आप लोगों का मेन टॉपिक था, उसके बारे में हम लोग अब बात करेंगे। तो एक साइड में सतत आकलन और एक साइड में व्यापक आकलन लिखा हुआ है, जिनको हम लोग अलग-अलग करके बात करेंगे कि क्या होता है व्यापक आकलन और क्या होता है सतत आकलन। पहले हम इनके बारे में बात करेंगे। तो सतत आकलन में आपका लिखा हुआ है, एक अध्यापक हर रोज कक्षा में बच्चों का आकलन करता है, इसलिए सतत आकलन इसे कहते हैं। तो सतत आकलन का मतलब क्या होता है कि एक अध्यापक होता है जो रोज़ कक्षा में जाता है और बच्चों का मूल्यांकन करता रहता है, टाइम टाइम पे उसका आकलन करता रहता है। जैसे किसी पाठ को पढ़ाया, किसी लेसन को पढ़ाया, उसके बाद में बच्चों से पूछना कि बच्चे उसका नाम क्या था, या फिर उस इसका ये ऐसा होगा तो उसका क्या होगा, बच्चों से तुरंत उसका आकलन करना, या फिर या फिर जो है साप्ताहिक टेस्ट लेना या फिर मासिक टेस्ट लेना। व्यापक मूल्यांकन में क्या होता है, व्यापक आकलन में क्या होता है, चलिए देख लेते हैं। लिखा हुआ है, यदि बालक के शैक्षिक और शैक्षिक दोनों पक्षों का आकलन किया जाता है, यानी यहाँ पे जो होता है बालक के शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों पक्ष का आकलन किया जाता है तो यह व्यापक बन जाता है। यानी जहाँ पे बच्चे का शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों पक्षों का आकलन किया जाता है वहाँ पे व्यापक आकलन होता है। जैसे जहाँ पे कक्षा की तो बात होगी ही होगी, लेकिन कक्षा कक्ष से बाहर की भी बात होती है, यानी खेल कूद, प्रतियोगिता आदि के बारे में जहाँ पे बात की जाती है उसे व्यापक आकलन यानी सहशैक्षिक पक्ष बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो I hope यहाँ पे आप लोगों को समझ में आ गया होगा सतत आकलन का क्या मतलब होता है कि जहाँ पे बच जहाँ पे अध्यापक हर रोज़ कक्षा में बच्चों का आकलन करता है उसे सतत या निरंतर आकलन बोलते हैं, यानी कॉन्टिन्यूअस आकलन उसको बोलते हैं, कॉन्टिन्यूअस असेसमेंट बोलते हैं। जैसे किसी चैप्टर को पढ़ाया, उसके बाद में आपने कितना सीखा, ये नहीं लिखा होता है कि आप आप लोगों ने NCERT की बुक अगर देखी होगी तो पहले तो पूरा चैप्टर होता है, उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में लिखा होता है कि आपने कितना सीखा या फिर हमने क्या सीखा। तो उसी को बोलते हैं कि सतत या व्यापक आकलन। यानी पूरे चैप्टर के बाद में टीचर उससे पूछता है कि इस चैप्टर में हमने किस किस के बारे में बात की, कौन कौन से टॉपिक के बारे में बात की, क्या क्या हमने इस चैप्टर में सीखा है। और व्यापक आकलन का मतलब ये होता है जहाँ पे बच्चे के शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों पक्षों की बात की जाए उसे व्यापक आकलन बोलते हैं, ना कि कक्षा कक्ष की बात की जाए। ठीक है, पढ़ाई से रिलेटेड ये नहीं होता है, व्यापक आकलन जो होता है उसे उस वो दोनों से रिलेटेड होता है, कक्षा कक्ष और कक्षा कक्ष से बाहर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हम बात करेंगे शैक्षिक पक्ष। तो यहाँ पे हमने क्या बात की थी, शैक्षिक और सहशैक्षिक। यहाँ पे क्या बात की थी हमने, शैक्षिक और सहशैक्षिक। तो यहाँ पे हम लोगों ने, यहाँ से हमने शैक्षिक के शैक्षिक जो पक्ष है उसके बारे में हम लोग अब बात करेंगे। जो शैक्षिक पक्ष है उसके बारे में पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि शैक्षिक पक्ष क्या होता है और इनके बारे में देखते हैं कि ये क्या-क्या हो सकते हैं। तो शैक्षिक पक्ष जो होता है वो दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। पहला होता है रचनात्मक पक्ष, या फिर इसके कई अन्य नाम हो सकते हैं जो कि आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। तो चलिए देखते हैं कि रचनात्मक जो पक्ष होता है उसमें कौन-कौन से पॉइंट आते हैं। लिखा हुआ है इसमें बच्चों और अध्यापक दोनों की पुष्टि होती है, यानी इसमें जो बच्चा होता है और अध्यापक होता है उसमें दोनों का आकलन होता है। आगे देखते हैं, इसमें लिखा हुआ है यह अधिक से अधिक अधिगम कराने के लिए होता है, यानी जो रचनात्मक शैक्षिक पक्ष होता है इसमें अधिक से अधिक अधिक अधिगम कराया जाता है। आगे लिखा हुआ है यह निदानात्मक होता है, यानी इसमें बच्चे का निदान भी किया जाता है, इसमें बच्चे का निदानात्मक परीक्षण भी किया जाता है। आगे लिखा हुआ है इसमें यह उपचारात्मक भी होता है, यानी इसमें बच्चे का निदान होने के बाद में उनका उपचार भी किया जाता है, उनका हल भी बताया जाता है कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना है। आगे लिखा हुआ है इसे अधिगम के लिए आकलन भी कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसे अनौपचारिक भी कहते हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसे अनौपचारिक भी कहा जाता है। तो ये बात हुई आपकी शैक्षिक पक्ष के पहले टॉपिक के बारे में, जिसका नाम क्या था, रचनात्मक पक्ष या फिर अनौपचारिक पक्ष, जिसे फॉर्मेटिव असेसमेंट भी कहते हैं। लिखा हुआ है हमारे सिस्टम में चार संरचनात्मक आकलन के अंक लगाए जाते हैं। इन चारों आकलनों को संरचनात्मक के साथ साथ योगात्मक आकलन भी माना जाता है। तो वो चार कौन से आकलन होते हैं उनके बारे में हम लोग अब बात करेंगे। यानी अब हम लोग रचनात्मक आकलन के जो चार भाग होते हैं उनके बारे में बात करेंगे, जिन्हें योगात्मक आकलन भी कहते हैं। तो पहला क्या होता है? पहला होता है पहला होता है अवलोकन। पहला क्या होता है? ऑब्जर्वेशन टेक्निक। क्या होती है? पहली ऑब्जर्वेशन टेक्निक होती है। दूसरी क्या होती है? दूसरी दूसरी होती है लिखित तकनीक, यानी रिटन टेक्निक, जिसमें लिखित हो सकता है, जैसे लिखित पेपर नहीं होता है कि रिटन पेपर है वैसे। तीसरा होता है मौखिक तकनीकी, यानी आप लोगों का जैसे इंटरव्यू होता है उस टाइप का क्या हो गया, मौखिक तकनीकी हो गई यानी ओरल टेक्निक। आपका चौथा क्या है? अन्य तकनीकी यानी प्रोजेक्टर वगैरह से पढ़ाना यानी या फिर प्रोजेक्टर वगैरह एलईडी वगैरह से पढ़ाना, जिसे बोलते हैं अदर टेक्निक। तो रचनात्मक आकलन के चार कौन कौन से पॉइंट हो गए? अवलोकन यानी ऑब्जर्वेशन, लिखित परीक्षा यानी लिखित परीक्षा जो होती है ना, जिसमें चाहे भले आप लोगों को वन लाइनर ही लिखना पड़े, चाहे भले आप लोगों को एक ही शब्द लिखना पड़े, उसे क्या बोलते हैं? उसे लिखित परीक्षा बोलते हैं। या फिर मौखिक तकनीकी यानी इंटरव्यू जैसे हो गया, उसे बोलते हैं मौखिक तकनीकी। और अन्य में हो गया प्रोजेक्टर वगैरह से जो पढ़ाई करवाई जाती है, प्रोजेक्टर हो गया, एलईडी हो गई, या फिर बड़ी बड़ी जो टच स्क्रीन की जो फिर आप लोगों ने ऑनलाइन देखी होगी, ऑनलाइन टीचिंग करवाते हैं, उन सब तकनीकों का प्रयोग करके पढ़ाई करवाना वो आप लोगों का रचनात्मक या योगात्मक आकलन के अंदर माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे योगात्मक या औपचारिक आकलन के बारे में, जो अभी हम लोगों ने यहाँ पे देखी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब योगात्मक आकलन जो होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं कि ये क्या होता है। लिखा हुआ है यह साल में दो बार सितंबर और मार्च में होता है, यानी जो आपकी छमाही वाली परीक्षा होती है उसे योगात्मक आकलन बोलते हैं। दूसरा पॉइंट क्या लिखा हुआ है? दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है यह अधिगम का आकलन होता है। यह क्या होता है? यह अधिगम का आकलन होता है। याद रखिएगा, इसे अधिगम का आकलन कहते हैं। अगला पॉइंट लिखा हुआ है इनको हम उपलब्धि परीक्षण भी कहते हैं। इसे क्या बोलते हैं? इसे हम उपलब्धि परीक्षण भी बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram channel CDP queen Himanshi ma'am को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। या फिर आप लोग डायरेक्ट Telegram पे जाकर CDP queen Himanshi ma'am search करेंगे, वहाँ पे आप लोगों को एक लिंक या फिर एक चैनल दिख जाएगा, जिसे आप लोग आसानी से ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें करीब 920 लोग ज्वाइन हो चुके हैं। आप लोग भी उसमें ज्वाइन हो जाइएगा। चलिए बताते हैं आगे क्या होता है। आगे लिखा हुआ है इसे पेपर पेन परीक्षण भी कहते हैं। इसे क्या बोलते हैं? इसे पेपर पेन परीक्षण भी बोलते हैं, जिसके बारे में अभी हम लोगों ने बात की थी। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है यह आंतरिक बाह्य दोनों हो सकती है, पर ज़्यादातर बाह्य होता है। यानी यह जो योगात्मक आकलन होता है यह अधिकतर बाह्य होता है, आंतरिक नहीं होता है, लेकिन यह दोनों में हो सकता है। यह आंतरिक और बाह्य हो सकता है, लेकिन अधिकतर क्या होता है? अधिकतर बाह्य होता है। चलिए आगे देखते हैं। अब हम बात करेंगे सह शैक्षिक पक्ष के बारे में। किसके बारे में? सह शैक्षिक पक्ष के बारे में। अगर आप लोगों को याद होगा तो हमने दो टॉपिक लिए थे, शैक्षिक पक्ष और सह शैक्षिक पक्ष। तो हम लोगों ने आप लोगों को एक बार रिवाइज करवा दें।
यहाँ पे हम लोगों ने दो टॉपिक लिए थे, शैक्षिक पक्ष और सह शैक्षिक पक्ष, जिसमें हम लोगों ने शैक्षिक पक्ष के बारे में ऑलरेडी बात कर ली है। अब हम बात करेंगे सह शैक्षिक पक्ष के बारे में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि सह शैक्षिक पक्ष क्या होता है और ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। चलिए बात करते हैं। लिखा हुआ है, इसके अंतर्गत सहगामी क्रियाएं कराई जाती हैं। इस पक्ष के आकलन के लिए परीक्षाएं नहीं होती, बल्कि जिन जिन क्रियाओं में बच्चे भाग लेते हैं उन सभी रिकॉर्ड उन सभी के रिकॉर्ड बनाए जाते हैं। रिकॉर्ड साल भर चलते रहते हैं। यानी सह शैक्षिक पक्ष क्या होता है, इसमें कोई भी आकलन नहीं होता है। इसमें क्या होता है, इसमें कोई भी आकलन नहीं होता है। बच्चों को जो खेल कूद यानी जिस प्रतियोगिता में बच्चे भाग लेते हैं उनके रिकॉर्ड बनाए जाते हैं। उसमें रिकॉर्ड में लिखा जाता है कि बच्चे ने किस प्रतियोगिता में भाग लिया और उस प्रतियोगिता में उस बच्चे का प्रदर्शन कैसा रहा, ये इस सब में लिखा जाता है, जो साल भर तक चलते रहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, एक बार आप लोगों को फिर से बता देते हैं। लिखा हुआ है, इसके अंतर्गत सहगामी क्रियाएं कराई जाती हैं, यानी इसके अंतर्गत जो होती हैं वो सहगामी क्रियाएं मतलब खेल कूद वगैरह या अन्य कई प्रतियोगिताएं कराई जाती हैं। इस पक्ष के आकलन के लिए परीक्षाएं नहीं होती, यानी जो आपका खेल कूद वगैरह होता है, जो आपकी प्रतियोगिताएं होती हैं, उनकी परीक्षाएं नहीं होती हैं। तो क्या होता है, इसमें क्रियाएं होती हैं जिसमें बच्चे भाग लेते हैं। उन सभी क्रियाओं का रिकॉर्ड जो होता है, उन सभी क्रियाओं का जो रिकॉर्ड होता है वो साल भर होता रहता है। उसे बच्चे का जो आकलन होता है वो साल भर चलता रहता है, जिसमें बच्चों का जो है प्रदर्शन कैसा रहा लिखा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। अभी जो जो रिकॉर्ड साल भर चलता है ये कितने प्रकार का होता है उसके बारे में बात करेंगे, यानी टाइप्स ऑफ रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे, कितने प्रकार का रिकॉर्ड होता है। तो रिकॉर्ड कई प्रकार के होते हैं, हम मुख्यतः नौ प्रकार के बात रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे। जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है उनके बारे में बात करेंगे, जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है उनको हम लोग नहीं करवाएंगे। पहला है आपका संचित अभिलेख। तो देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है, इसमें शैक्षिक पक्ष के अंक व ग्रेड भी लिखे जाते हैं तथा सहशैक्षिक पक्ष के अंतर्गत बच्चों का स्वास्थ्य, आदत, पाठ्यक्रम, सहगामी क्रियाओं में भाग लेने का विवरण भी दर्ज होता है। यानी इसमें जो बच्चा होता है वो कितने अंक पाया है, कितने ग्रेड पाया है, या फिर जो सहशैक्षिक पक्ष होते हैं उसके अंतर्गत बच्चे ने कैसा प्रदर्शन किया, खेलकूद में कैसा प्रदर्शन किया, या फिर उसके स्वास्थ्य में क्या बदलाव आया, उसकी आदतों में क्या बदलाव आया, उसके रिकॉर्ड इसमें रखे जाते हैं। किसमें? संचित अभिलेख में इसके रिकॉर्ड रखे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं आपका क्या है। नेक्स्ट है आपका वृत्तांत अभिलेख, ये क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि ये क्या होता है। लिखा हुआ है, इस अभिलेख में बच्चों के व्यवहार से संबंधित केवल विशिष्ट घटनाओं का ही लेख किया जाता है। यानी इस अभिलेख में बच्चों की जो विशिष्ट घटनाएँ होती हैं उनका लेखा जोखा रखा जाता है। जैसे कि किसी बच्चे के घर में कोई अप्रिय घटना हो जाने के बाद में बच्चा किस स्तर से सीख रहा है, बच्चे के सीखने में क्या प्रभाव पड़ा है, उसके बारे में लेखा जोखा रखा जाता है। या फिर किसी बच्चे के घर में कोई अच्छी घटनाएँ हो जाने के बाद में बच्चा कैसे सीख रहा है उसके बारे में इसमें लेखा जोखा रखा जाता है। तो यहाँ पे निगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है विशेष घटनाओं में, याद रखिएगा। यहाँ पे कोई निगेटिव चीज़ भी हो सकती है, यहाँ पे कोई पॉजिटिव चीज़ भी हो सकती है। ऐसी घटना जिसके होने के बाद में बच्चों के सीखने पे असर पड़ रहा है, ज़्यादा असर पड़ रहा है, उस घटना को इस अभिलेख में रखा जाता है। किस अभिलेख में? वृत्तांत अभिलेख जो होता है उसमें बच्चे के जिस साथ में कोई विशेष घटना हो जाती है उसके बाद में होने वाला जो परिवर्तन है उसके बारे में इसमें लेखा जोखा रखा जाता है। नेक्स्ट है आपका अवलोकन सारणी। अवलोकन सारणी क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। लिखा हुआ है, इस सारणी में बालक के अवलोकन योग्य व्यवहार का लेखा जोखा होता है। यानी ये सारणी जो होती है बच्चे का जो प्रदर्शन होता है, बच्चे का जो अवलोकन होता है, मूल्यांकन होता है, उसका लेखा जोखा इसमें रखा जाता है। यानी बच्चे का जो व्यवहार होता है या बच्चा जो कैसा व्यवहार कर रहा है उसके बारे में इसमें लेखा जोखा रखा जाता है। नेक्स्ट है आपका साक्षात्कार सारणी यानी इंटरव्यू शेड्यूल। इसमें क्या होता होगा आप लोग समझ सकते हैं इसके नाम से ही। तो देखते हैं इसमें क्या होता है। लिखा हुआ है, इस सारणी में अध्यापक उन बातों को दर्ज कर लेता है जो बालक साक्षात्कार द्वारा ज्ञात होती हैं। नेक्स्ट है आपका अनुस्थिति सारणी यानी रेटिंग स्केल। क्या है आपका? नेक्स्ट है आपका अनुस्थिति सारणी या रेटिंग स्केल। याद रखिएगा जो जांच सूची आपकी होती है उससे बेटर इसको माना गया है। जांच सूची से इसको बेटर माना गया है। ये अच्छी विधि है जांच सूची के आधार पर। क्यों? क्योंकि इसमें गुणों का स्थान बताती है। ये सूची जो होती है ये गुणों का स्थान बताती है। कैसे? जैसे आप लोग इसमें देख पा रहे होंगे, यहाँ पे एवरेज, गुड और वेरी गुड के आधार पर बच्चे का वर्गीकरण किया जाता है। ये आप लोगों का लेवल जो होता है वो सेवन लेवल तक इंक्रीज किया जा सकता है। कितने तक? सेवन लेवल तक मैक्सिमम इंक्रीज किया जा सकता है। जैसे गुड, वेरी गुड, सुपर्ब, ये सारे कई अन्य लेवल तक इसको इंक्रीज किया जा, जा सकता है।
तो इसमें क्या होता है, बच्चा स्पोर्ट में पार्टिसिपेशन बच्चे ने किया, अगर उसने ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं किया तो आप लोग एवरेज पे टिक कर सकते हो, अगर थोड़ा अच्छा किया तो आप लोग गुड पे कर सकते हो, अगर ज़्यादा अच्छा किया तो वेरी गुड पे कर सकते हो। तो इसमें आप लोगों के पास ज़्यादा, टीचर के पास ज़्यादा ऑप्शन होते हैं बच्चे को उनके ग्रेड या उनका रिजल्ट बताने के लिए टीचर के पास ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं। तो ये इसीलिए इसको ज़्यादा बेटर माना जाता है। किससे? जांच सूची से ज़्यादा इसको बेटर माना जाता है, क्योंकि इसमें बच्चे का ज़्यादा ऑप्शंस में वर्गीकरण कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है आपका समाजमिति यानी सोशियोमेट्री। देखते हैं अब ये क्या होता है। लिखा हुआ है, अध्यापक बच्चों के गुणों का पता उसके सहपाठियों से लगा लेता है और इससे वह समाजमिति का निर्माण करता है। यानी इस विधि में जो होता है, इसमें क्या होता है, इसमें जो टीचर होता है वो उनके सहपाठी यानी जो बच्चा होता है उसके दोस्तों से उसके व्यवहार या उसके गुणों का पता लगा लेता है। यानी उसके दोस्तों से पूछता है कि उसका व्यवहार कैसा है, उसके अंदर कौन-कौन से गुण हैं, कौन-कौन से अवगुण हैं, जिससे इस समाजमिति का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है आपका प्रश्नावली। क्या है आपका प्रश्नावली यानी क्वेश्चनिंग। देखते हैं इसमें क्या होता है। लिखा हुआ है, अध्यापक बच्चों को अनेक प्रश्न देते हैं। इसका नाम से ही आप जान सकते हैं कि इसमें क्या हो सकता है। लिखा हुआ है इसमें कि अध्यापक जो होता है बच्चे को अनेक प्रश्न देता है और बालकों को उन प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। इस प्रश्न के, इस प्रश्न से बालक की सोच, गुण, विचार का पता लग जाता है। यानी टीचर जो होता है बच्चे को ऐसे प्रश्न देता है जिससे बालक के सोच, गुण और विचार का पता चल जाता है, जिसको वह प्रश्नावली जो उनकी सूची होती है उसमें इसे नोट कर लेता है। चलिए अब आप लोगों का मोस्ट इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है पोर्टफोलियो, और आप लोगों ने इसके बारे में, अगर आप लोग CTET की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों ने इसके बारे में सुना ही सुना होगा। ये आप लोगों का हो जाता है मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्योंकि सबसे अच्छी जो है विधि आपकी पोर्टफोलियो होती है। सबसे अच्छी जो प्रोफाइल होती है बच्चों की वो यहीं पे मिलती है। सबसे अच्छी जानकारी बच्चों की पोर्टफोलियो से ही मिलती है। तो चलिए अब हम बात करेंगे पोर्टफोलियो के बारे में। तो आप लोग एक बार ध्यान से सुनिएगा कि पोर्टफोलियो क्या होती है। लिखा हुआ है इसमें वह सभी दस्तावेज साक्ष्य के रूप में रख लिए जाते हैं जिसमें बच्चों के भाग लिए हैं ये साक्ष्य होते हैं। यानी इसमें वह सारे दस्तावेज होते हैं जिसमें बच्चों ने भाग लिया होता है, उनके बारे में साक्ष्य होते हैं। जो साक्ष्य कितने प्रकार के होते हैं? जो साक्ष्य तीन प्रकार के हो सकते हैं। ये साक्ष्य कितने प्रकार के हो सकते हैं? तीन प्रकार के साक्ष्य हो सकते हैं।
तो ध्यान रखिएगा, इसमें बच्चों के ऐसे दस्तावेज होते हैं जिसमें बच्चों के साक्ष्य रखे होते हैं, यानी एविडेंस होते हैं कि बच्चे ने किस किस प्रतियोगिता में भाग लिया, बच्चे की पूरी प्रोफाइल जो होती है उसके बारे में इसमें साक्ष्य होते हैं, यानी फ़ोटो वगैरह इसमें होती हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। अब वो साक्ष्य जो होते हैं वो किस किस प्रकार के हो सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो तीन टाइप हमने बताया था कि तीन टाइप के हो सकते हैं। पहला टाइप क्या है? प्रमाण पत्र की फ़ोटोकॉपी। कोई भी प्रमाण पत्र हो सकता है, जैसे किसी प्रतियोगिता में भाग लेना या फिर कोई स्पोर्ट में भाग लेना या फिर किसी अन्य चीज़ में भाग लेने की जो प्रमाण पत्र होता है उसकी फ़ोटोकॉपी हो सकती है, या फिर बच्चों के खींचे गए फोटोग्राफ हो सकते हैं, यानी बच्चों द्वारा जो खींचे जाते हैं वो फोटोग्राफ हो सकते हैं, या फिर बच्चों के द्वारा अपने हाथों से लिखे गए की फ़ोटोग्राफ, यानी बच्चों की राइटिंग के फ़ोटोग्राफ हो सकते हैं। जो बच्चे अच्छे तरीके से लिखते हैं या फिर कुछ अच्छा ड्रॉ करते हैं उनकी फ़ोटोग्राफ भी इसमें हो सकती हैं। तो इसमें क्या-क्या हो सकता है? बच्चों के प्रमाण पत्र की फ़ोटोकॉपी हो सकती है, बच्चों द्वारा खींचे गए फ़ोटोग्राफ हो सकते हैं, या बच्चों की हैंड राइटिंग हो सकती है कि बच्चा कैसा लिखता था, बच्चा क्या लिखता था, उसके बारे में इसमें चर्चा हो सकती है। और इसमें क्या-क्या हो सकता है चलिए देखते हैं। लिखा हुआ है पोर्टफोलियो शैक्षिक और सहशैक्षिक पक्ष दोनों के दस्तावेज होते हैं, यानी जो पोर्टफोलियो होता है वो शैक्षिक और सहशैक्षिक दोनों पक्षों के जो दस्तावेज होते हैं वो उसमें रखे जाते हैं। और इसमें क्या होता है, पोर्टफोलियो के फोल्डर में सभी वर्गों के साक्ष्य एक साथ रखे जाते हैं। नेक्स्ट इसमें क्या क्या हो सकता है, पोर्टफोलियो से बालक की निरंतर प्रगति का विवरण मिलता है, यानी अब तक जो हम लोगों ने नौ अभिलेख पढ़े हैं उनमें से सबसे अच्छा अभिलेख कौन सा हो जाता है, उनमें से सबसे अच्छा अभिलेख पोर्टफोलियो हो जाता है, क्योंकि इसमें बालक के निरंतर प्रगति निरंतर प्रगति का वर्णन मिलता है कि बच्चा कैसे सीख रहा है और किस स्तर से सीख रहा है और उसके सीखने का लेवल क्या है, वो क्या-क्या सीख रहा है, कैसा सीख रहा है और कितना नहीं सीख रहा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चे के बारे में सबसे अच्छी जानकारी किस अभिलेख से मिलती है, तो आप लोग वहाँ पे पोर्टफोलियो अगर आपका आंसर में दिख रहा है तो आपका वहाँ पे सही हो जाएगा। या फिर अन्य कोई प्रश्न पूछा जा रहा है तो आप लोग उसके अनुसार प्रश्न के अनुसार वहाँ पे आंसर कर सकते हैं, जिसे हम लोगों ने आपको नौ सूचियाँ बताई हुई है, नौ अभिलेख बताए हुए, नौ अभिलेखों के बारे में बात की है आपसे, तो आप लोग उसी के अनुसार नौ अभिलेखों से उनका उसका आंसर कर सकते हैं। तो ये थी आपकी आज की क्लास। आज की क्लास से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे तो आप लोगों को फटाफट उसके क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, चलिए इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए फटाक से। इसका आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए, क्योंकि आज की क्लास बहुत बड़ी हो चुकी है ऑलरेडी, हम नहीं चाहते हैं कि इससे बड़ी और क्लास हो, तो आप लोग इसका आंसर जल्दी जल्दी कीजिए।
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आंसर नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका आंसर ने बिल्कुल आंसर नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा, सत्र परीक्षा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट आंसर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर टू को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या हो जाएगा? Answer number one is the right answer. Answer number one जो है इसका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री को पढ़िए और इसका आंसर बताइए क्या इसका आंसर क्या सही हो जाएगा। क्वेश्चन लिखा हुआ है, सतत और व्यापक मूल्यांकन की शुरुआत ने मूल्यांकन अवस्था को क्या किया है उसके बारे में बताना है। क्या किया है उसके बारे में जल्दी से बताइए। तीसरे प्रश्न का आंसर जल्दी से दीजिए। तो आप लोग इसमें से कट भी कर सकते हो। कैसे कट कर सकते हो? जो मैंने आप लोगों को नेगेटिव टैग वर्ड्स वाली जो क्लास करवाई थी ना, उसके हिसाब से आप इसको कट भी कर सकते हो। कैसे? जैसे इसमें लिखा हुआ है नेगेटिव टैग वर्ड्स में क्या लिखा हुआ है? जटिल। इसमें क्या लिखा हुआ है? रैंक। इसमें क्या लिखा हुआ है? केवल। तो ये सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे? कट हो जाएंगे। ये कट हो गया, ये कट हो गया, ये कट हो गया, तो इसका आंसर नंबर क्या सही हो जाएगा? पॉजिटिव पॉजिटिव प्रश्न के साथ में पॉजिटिव आंसर हमेशा सही हो जाएगा। तो इसका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। लिखा हुआ है, सामाजिक विज्ञान में मूल्यांकन के संचित अभिलेखों में होना चाहिए। सामाजिक विज्ञान में जो मूल्यांकन होते हैं उनके अभिलेखों में क्या होना चाहिए उसके बारे में आप लोगों को बताना है। चलिए इसका आंसर दीजिए। आप लोग प्रश्न को पढ़िए और नेगेटिव जो प्रश्न आप लोग जो आप लोग ऑप्शन को पढ़िए और आप लोगों को जो नेगेटिव ऑप्शन लगे उसको काटते जाइए, उसको क्रॉस करते जाइए। पहला प्रश्न, पहला ऑप्शन क्या लिखा हुआ है? पहला ऑप्शन लिखा हुआ है विद्यार्थी की उपस्थिति चिकित्सा रिकॉर्ड। क्या ये सही हो जाएगा? सामाजिक विज्ञान के अनुसार सही हो जाएगा? नहीं सही होगा, तो उसको क्या कर दिया? कट कर दिया। दूसरा क्या लिखा हुआ है? विद्यार्थी द्वारा प्रदर्शित अनुशासनहीनता, ये क्या हो गया? निगेटिव हो गया, इसको भी क्या कर दिया? इसको भी कट कर दीजिए। तीसरा लिखा हुआ है विद्यार्थियों की रुचियों, अभिक्षमता और सामाजिक समायोजन के प्रगतिशील विकास का रिकॉर्ड। तो हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं? सामाजिक विज्ञान के बारे में बात कर रहे हैं और इसमें समाज के बारे में बात की जा रही है, तो ये क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो चौथा ऑप्शन क्या है? किसी भी विशिष्ट दिन विद्यार्थियों के व्यवहार का रिकॉर्ड, ये भी आपका क्या हो गया? निगेटिव हो गया।
एक ही दिन की बात नहीं की जा रही, विशिष्ट दिन की बात नहीं की जा रही है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या हो जाएगा? आंसर नंबर थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, लिखा हुआ है एक शिक्षिका संकल्पना पढ़ाते समय विद्यार्थियों से अक्सर प्रतिपुष्टि लेती है। तो प्रतिपुष्टि लेकर क्या करना चाहती है वो बताना है आप लोगों को कि प्रतिपुष्टि वो क्यों लेती है। चलिए बताइए इसका आंसर नंबर कौन सा सही हो जाएगा। वन टू थ्री में से जल्दी से इसका आंसर दीजिए, पढ़िए जल्दी से, नेगेटिव को क्रॉस कर दीजिए, पॉजिटिव आंसर अपने आप निकल आएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर नंबर, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। जिस इसने इसका आंसर नंबर फोर लगाया है वह बिल्कुल सही हो जाता है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, बहुत छोटा क्वेश्चन है, जल्दी से इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। सतत और व्यापक मूल्यांकन जो होता है वो किसके हिसाब से होता है? वो विद्यार्थी केंद्रित होता है, वो बाल केंद्रित होता है, वो स्टूडेंट सेंटर्ड होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए तार्किक आधार क्या होना चाहिए? चलिए बताइए। सीखने के लिए एक से अधिक पक्षों का आकलन, सीखने के अवसर का अधिक अधिकतमीकरण, तीसरा है मानव व्यक्तित्व की समग्र प्रकृति सवर्ण, चौथा है शिक्षकों पर बोझ बढ़ाना। चलिए ये तो कट ही गया, ये तो साफ साफ आप लोगों को क्या लग रहा है, निगेटिव है, तो ये भी निगेटिव हो गया। तो आप लोगों को दो ऑप्शन में से जल्दी से बताना है कि इसका आंसर नंबर कौन सा सही हो जाएगा। दो मैंने काट दिए है, सेकंड और थर्ड में से बताना है कि इसका आंसर क्या सही हो जाएगा। तो जिस जिसने इसका आंसर नंबर थ्री लगाया है वो हो जाता है बिल्कुल सही, क्योंकि यहाँ पे समग्र विकास के बारे में बात की गई, समग्र प्रकृति के बारे में बात की गई, होलिस्टिक नेचर के बारे में बात की गई है, जिसमें आपका सब कुछ आ जाएगा। होलिस्टिक नेचर के मतलब यानी संपूर्ण के बारे में बात की गई है, संपूर्ण नेचर के बारे में बात की गई है। हालांकि आपका अगर ऑप्शन नंबर थ्री नहीं होता तो ऑप्शन नंबर टू के साथ में आप जा सकते थे, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे होलिस्टिक नेचर के बारे में बात की गई है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट को देखिए और इसका आंसर कीजिए। लिखा हुआ है निर्माणात्मक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर दीजिए फटाक से। तो इसका आंसर नंबर पहला बिल्कुल सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लिखा हुआ है प्रगति पर गौर करना एवं उपचारात्मक अनुदान की योजना बनाना।
दूसरा क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है विद्यार्थी की समझ का पता लगाना। तो ये तो इसी में आ जाएगा, ये तो इसी में आ गया ना। विद्यार्थी की समझ का पता लगाना का मतलब क्या हो गया? प्रगति पर गौर करना। क्या हो गया? प्रगति बच्चा कैसा कर रहा है उस पर गौर करना, इसी में आ गया ना, एक ही आंसर नंबर वन में आ गया। लेकिन आंसर नंबर इससे इससे भी बेटर है। क्यों? क्योंकि उसमें उसका उपचार भी किया जा रहा है। तो इसका आंसर एट, क्वेश्चन नंबर एट का आंसर नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा। जिसने जिसने भी इसका आंसर नंबर वन लगाया है वो हो जाता है बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर नाइन को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। लिखा हुआ है प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए। क्या शामिल होना चाहिए? चलिए पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर नंबर वन जिसने जिसने भी लगाया है वो हो जाता है यहाँ पे बिल्कुल सही। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है शिक्षक द्वारा सतत और रचनात्मक तरीके से किए गए अवलोकन को बच अवलोकन को बच्चों और अभिभावकों के साथ में बांटना। ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। चारों ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है। और हम लोगों को क्या करना है, चार ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन को छांटना है, क्योंकि CTET में हम लोगों को लगता है कि सारे ऑप्शन बिल्कुल सेम हैं, सारे ऑप्शन सही लगते हैं, इसीलिए चारों में से जो आप लोगों को सबसे बेस्ट लगेगा वही आंसर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस को पढ़िए और इसका आंसर आप लोगों को, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। क्यों? क्योंकि इसका आंसर आप लोगों को यहाँ पे नीचे नहीं लिखना है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है कि क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या होगा, आप लोगों को कमेंट में बताना है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी और यहाँ से आप लोगों को क्वेश्चंस कम से कम आठ से दस देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे आपके CTET 2021 में। तो अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो आप लोग एक बार इसको लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप लोग CTET की EVS की क्लासेस लेना चाहते हैं तो आप लोग दस बजे वाली क्लास ज़रूर देखिए, जिसमें आप लोगों को CTET के महत्वपूर्ण प्रश्न करवाए जा रहे हैं। और अगर आप लोगों ने थ्योरी वाली क्लासेस नहीं ली हैं CTET की, जो EVS की थ्योरी की क्लासेस करवाई गई थी, जो कि NCERT based थी क्लासेस थी, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से आप लोग वो वाली क्लासेस ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग Telegram चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जो जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप Telegram में ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पे हम आपकी क्लास की पीडीएफ आप लोगों को वहाँ पे शेयर कर सकते हैं, जहाँ से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आप हमें Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो आपको नीचे आईडी लिखी दिख जाएगी, Patel dot Govind dot Kumar, search करेंगे तो आप लोगों को वहाँ पे Instagram आईडी मिल जाएगी। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।